बच्चों, आज हम लोग एक ऐसे निबंध का अवलोकन करेंगे जिसके रचनाकार आधुनिक हिंदी साहित्य की स्थापना में बहुत योगदान दिया है। बच्चों, आज हम आधुनिक हिंदी साहित्य की स्थापना में सशक्त भूमिका का निर्वहन करने वाले बाल मुकुंद गुप्त जी पर चर्चा करेंगे। उनका पाठ है, उनका निबंध है विदाई संभाषण। बच्चों, श्री बाल मुकुंद गुप्त का जन्म 14 नवंबर 1865 के हरियाणा के रेवाड़ी ज़िले के गुड़ियानी गाँव में हुआ था। पिता का नाम लाला पूरणमल था। इनकी आरंभिक शिक्षा उर्दू में हुई और विधिवत शिक्षा मिडिल स्कूल तक प्राप्त की और शेष जो है अपने स्वाध्याय के द्वारा अपने ज्ञान की वृद्धि की। और पंद्रह वर्ष की आयु में अनार देवी जी के साथ इनका पाणिग्रहण संस्कार हुआ। बाल मुकुंद गुप्त बहुत ही अध्ययनशील, सहनशील और साथ ही कुशाग्र बुद्धि के थे, बहुत तेज बुद्धि के थे, खड़ी बोली और आधुनिक हिंदी साहित्य को स्थापित करने वाले लेखकों में से एक थे। इनका नाम हिंदी साहित्य की स्थापना में, खासकर आधुनिक हिंदी साहित्य की स्थापना में बड़े गौरव के साथ लिया जाता है। श्री बाल मुकुंद गुप्त जी को भारतेंदु युग और द्विवेदी युग के बीच की कड़ी के रूप में देखा जाता है। उस समय के बहुचर्चित लेखक थे माधव प्रसाद मिश्र मिश्र बंधु, किशोरी दास वाजपेयी, स्वामी सत्यदेव परिव्राजक, बाबू श्याम सुंदर दास आदि ऐसे रचनाकार थे जिनका नाम बड़े गौरव के साथ लिया जाता है और इन लोगों ने हिंदी को आगे बढ़ाने में अभूतपूर्व योगदान किया है।
इन सभी विद्वानों ने खड़ी बोली को आगे बढ़ाने में जहाँ एक और भरपूर प्रयास किया है, वहीं पर इन्होंने आ, हिंदी की वैयाकरणिक व्यवस्था को भी सुधारा है। इनके काव्य गुरु पंडित प्रताप नारायण मिश्र जी थे। बाल मुकुंद गुप्त जी अपने समय के कुशल संपादक, विनोद प्रिय लेखक थे। इन्होंने कई पत्रिकाओं का संपादन कार्य किया है। उर्दू के दो पत्रों, अखबारे चुनार और कोहे नूर का इन्होंने संपादन किया है। बाद में इन्होंने तीन दैनिक पत्रों जैसे हिंदुस्तान, हिंदी बंगवासी तथा भारत मित्र का संपादन बहुत ही कुशलतापूर्वक किया है। इनकी निर्भीक पत्रकारिता ने अनेक प्रतिबंधों के बावजूद भी पुनर्जागरण काल में हिंदी की भरपूर सेवा की। पत्रकारिता और साहित्य लेखन के साथ साथ बहुत महत्वपूर्ण रचनाकारों ने हिंदी साहित्य को अनेक उपहार दिए हैं। उस दौर के अन्य पत्रकारों ने भी साहित्य सृजन किया है, जैसे भारतेंदु हरिश्चंद्र, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी इस युग के महान साहित्यकार थे। और आज भी अनेक रचनाकार जो हैं साहित्य सृजन भी कर रहे हैं और पत्रकारिता भी कर रहे हैं। जैसे नाम आता है पुराने में पदुमलाल पुन्नालाल जी बख्शी, इन्होंने सरस्वती का संपादन किया था। पंडित बलदेव प्रसाद मिश्र, पंडित बबन प्रसाद मिश्र, कन्हैया लाल नंदन, सुदामा शरद, राजेंद्र अवस्थी, रमेश नैयर, गिरीश पंकज आदि अनेक रचनाकार जो भरपूर साहित्य की सेवा कर रहे हैं। इसके साथ साथ इन्होंने पत्रकारिता में भी कीर्तिमान स्थापित किया है। यह परंपरा भारतेंदु युग से शुरू हुई और आज तक चल रही है, लेकिन वर्तमान में बहुत कम ऐसे रचनाकार हैं जो पत्रकार और साहित्यकार दोनों हों। श्री बाल मुकुंद गुप्त जी के लिए पत्रकारिता जो है वह एक तरह से स्वाधीनता संग्राम का हथियार थी। यही कारण है कि उनके लेखन में निर्भीकता पूरी तरह से विद्यमान है। साथ ही उनमें व्यंग विनोद का भी पुट देखने को मिलता है। वे शब्दों के अद्भुत पारखी थे। बाल मुकुंद गुप्त जी का देहावसान 42 वर्ष की आयु में 18 सितंबर सन 1907 में हो गया। पुनर्जागरण काल का सितारा जो है वो डूब गया। इन्होंने पत्रकारिता के साथ साथ, जैसा मैंने आपको बताया कि अनेक ग्रंथों का प्रणयन किया है जो बहुत ही प्रसिद्ध हुए हैं और बड़े चाव से पढ़े जाते हैं, जैसे शिव शंभु के चिट्ठे, उर्दू बीबी के नाम चिट्ठी, खिलौना, खेल तमाशा, बाल मुकुंद गुप्त निबंधावली और अनेक अनुवाद भी किए हैं, जैसे मडेल भगनी, ये बंगला उपन्यास, रत्नावली जो है हर्ष का कृत नाटिका है ये। महाकवि हर्ष ने अनेक ग्रंथों का प्रणयन किया था, तो रत्नावली एक नाटिका है जिसका अनुवाद बाल मुकुंद गुप्त जी ने किया है। गुप्त जी ने देशभक्तिपूर्ण साहित्य की सर्जना अधिक की है। तत्कालीन ब्रिटिश सरकार पर इन्होंने व्यंगात्मक लेख लिखे हैं। इनकी भाषा शैली के संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का मानना है कि गुप्त जी की भाषा बहुत चलती, सजीव और विनोदपूर्ण होती थी। किसी प्रकार का विषय हो, गुप्त जी की लेखनी इस पर विनोद का रंग चढ़ा ही देती थी। वास्तव में गुप्त जी पूर्व में उर्दू के अच्छे लेखक थे, इसलिए बोलचाल की भाषा इनके साहित्य में आ ही गई है। इस कारण से गुप्त जी की जो हिंदी है वो बहुत चलती और फड़कती हुई होती थी। भाषा में भाव और विषयानुकूल तत्सम तद्भव विदेशी शब्दों के सार्थक एवं प्रभावशाली ढंग से प्रयोग हुए हैं। इनकी भाषा शैली वर्णनात्मक, आत्मपरक और व्यंगात्मक है। इनके व्यंग बहुत ही मर्म स्पर्शी एवं तीक्ष्ण है, बहुत तेज व्यंग है जो पाठक को तिलमिला देते हैं। बच्चों, आपके पाठ्यपुस्तक में संकलित विदाई संभाषण गुप्त जी की सर्वाधिक सुप्रसिद्ध व्यंग्य रचना है। ये व्यंग्य रचना, ये व्यंग है क्या? वास्तव में आप इस नाम से परिचित अवश्य होंगे, पर थोड़ा सा एक सामान्य रूपरेखात्मक जानकारी मैं आपको दे रहा हूं।
वास्तव में व्यंग जो है परंपरागत अर्थ में ताना या चुटकी के रूप में दिखाई देता है। एक व्यंगकार अपनी सुविधा के अनुसार एक विधि का प्रयोग करता है, जैसे खिल्ली उड़ाना, भड़ैती है, ठट्ठा है, पैरोडी है, उपहासात्मक स्वांग है या नकल, रूपक, ताना, अनेक नाम है इसके व्यंग के जो आदिकाल से चले आ रहे हैं। वास्तव में व्यंग बौद्धिक रूप है। व्यंग जो है ये बौद्धिक रूप है आक्रोश का। वास्तव में व्यंग्य साहित्य एक ऐसी रचना है जिसमें विसंगतियां, विद्रूपताएं और पाखंड का पर्दाफाश हो। सुप्रसिद्ध व्यंग्यकार श्री हरिशंकर परसाई जो हैं, व्यंग को परिभाषित करते हुए कहते हैं कि व्यंग जीवन से साक्षात्कार करता है। व्यंग्य जो है वह जीवन से साक्षात्कार करता है और विसंगतियों, मिथ्याचारों और पाखंडों का पर्दाफाश करता है। वास्तव में व्यवस्थित जीवन के लिए व्यंग एक सही मापदंड है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने व्यंग्य को परिभाषित करते हुए कहा है कि व्यंग्य वह है जो जहां कहने वाला अधरोष्ठ में तो हंस रहा हो और सुनने वाला तिलमिला उठा हो, और फिर कहने वाले को जवाब देना अपने को और भी उपहासास्पद बना लेना हो जाता है। वास्तव में कथन की भंगिमा, वक्रता, हाजिर जवाबी, भाषा का खुरदुरापन आदि विशेषताएं व्यंग्य में होती हैं। व्यंग्यकार प्रत्येक शब्द को नपी तुली शैली में उपस्थित करता है। एक ऐसी प्रखर भाषा की सृष्टि का संकल्प लेकर मैदान में उतरता है जिसकी प्रत्येक अभिव्यक्ति घायल करने और मरहम लगाने में एक साथ समर्थ होती है। वास्तव में बच्चों, व्यंग्य जो है <clears throat> गद्य की समस्त विधाओं में लिखे गए। पद्य में तो लिखा ही गया, पर गद्य की तमाम विधाओं में व्यंग्य लिखे गए, लेकिन निबंध साहित्य में अधिक प्रगति हुई है। श्री बाल मुकुंद गुप्त जी के अतिरिक्त श्री रविन्द्रनाथ त्यागी, हरिशंकर परसाई, वरसाने लाल चतुर्वेदी, शरद जोशी, लतीफ घोंघी, नरेंद्र कोहली, श्रीलाल शुक्ल, पद्मश्री डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी, व्यंग्य श्री गिरीश पंकज, हरीश नवल, प्रेम जन्मेजय, डॉक्टर स्नेहलता पाठक, डॉक्टर महेंद्र ठाकुर, त्रिभुवन पांडे, डॉक्टर शंकर पुणतांबेकर, अरविंद तिवारी आदि व्यंग्य विधा के सशक्त हस्ताक्षर हैं, जो निरंतर उत्कृष्ट व्यंग सृष्टि कर रहे हैं। व्यंग की संक्षिप्त जानकारी बच्चों आपको दी। व्यंग्य है क्या, व्यंग्य के तत्व क्या हैं और व्यंग लिखने वालों के बारे में सामान्य तौर पर मैंने आपको बताया। अब आइए देखते हैं, ये जो आपकी पाठ्यपुस्तक में विदाई संभाषण श्री बाल मुकुंद गुप्त का जो चर्चित व्यंग्य है वह रखा गया है। इनकी जो अमर रचना है शिव शंभु के चिट्ठे, उसी का एक भाग है विदाई संभाषण। लॉर्ड कर्जन दो बार भारत के वाइसराय बनकर आए। उन्हीं की कुनीतियों, जिनका एकमात्र उद्देश्य शासन में गोरों के वर्चस्व को स्थापित करना था, वे चाहते थे कि अंग्रेज पूरी तरह से स्थापित हो जाए और भारत देश के संसाधनों का अंग्रेजों के हित में उपयोग करना होता था। भारतीयों पर हो रहे अत्याचारों और लॉर्ड कर्जन की लाचारी को व्यंगात्मक ढंग से इस निबंध में प्रस्तुत किया है बाल मुकुंद गुप्त जी ने। लेखक जो है लॉर्ड कर्जन को माई लॉर्ड कहकर संबोधित करते हुए कहता है कि इस संसार में सब बातों का अंत है और आपको भी अंततः इस भारत देश को छोड़कर जाना पड़ रहा है। मिलार्ड, विदाई का समय बहुत करुणा पैदा करने वाला होता है। माई लॉर्ड, विदाई का जो समय होता है वो बहुत करुणा पैदा करने वाला होता है। और जो भारतीय लोग हैं ये विदाई के समय अपने शत्रु के प्रति भी बैर भाव को त्याग देते हैं। इसी कारण भारत में विदाई को अत्यंत पवित्र, निर्मल और कोमल माना जाता है। लेखक लॉर्ड कर्जन पर कटाक्ष करते हुए लिखता है कि इस देश के पशु पक्षियों को भी बिछुड़ने के समय उदास देखा जा सकता है, बड़े दुखी होते हैं। वास्तव में इस देश के पशु पक्षियों को भी बिछड़ने के समय उदास देखा जाता है। एक बार शिव शंभु की दो गायें थीं, उनमें एक अधिक बल वाली थी। वह कभी-कभी अपने सींगों की सहायता से दूसरों को मार दिया करती थी। तो शिव शंभु ने उस गाय को पंडित जी को दान कर दिया, पुरोहित जी को।
अब पुरोहित जी अपने यहाँ जब ले गए तो उस गाय ने खाना खाना बंद कर दिया। वह घास, दाना कुछ भी नहीं खा रही थी। और जो जिन गायों को शिव शंभु ने घर में रखा था, उन्होंने भी दाना पानी छोड़ दिया। तो इस तरह से वास्तव में बिछुड़ने का जो दर्द है, हमारे यहाँ पशु पक्षियों को भी बहुत होता है। माई लॉर्ड, आगे भी इस देश में जो प्रधान शासक आए, अंत में उनको जाना पड़ा। इसमें आपका जाना भी परंपरा की चाल से कुछ अलग नहीं है, क्योंकि आप भी जाने के लिए ही आए हैं। वास्तव में आया है सो जाएगा राजा रंग फकीर, यह तथ्य तो दूसरे तरफ़ इंगित करता है। लेकिन <clears throat> जो इस देश में आया शासन करने और खासकर ब्रिटिश समय में जो आया है वह गया है। तथापि आपके शासनकाल का नाटक घोर दुखांत है। <clears throat> आगे भी इस देश में जो प्रधान शासक आए, अंत में उनको जाना पड़ा। इससे आपका जाना भी परंपरा की चाल से कुछ अलग नहीं है, ये परंपरागत है। तथापि आपके शासनकाल का नाटक जो है घोर दुखांत है। और अधिक आश्चर्य की बात यह है कि दर्शक तो क्या, स्वयं सूत्रधार भी नहीं जानता था कि उसके खेल का सुखांत समझकर खेलना आरंभ किया था, पर वो दुखांत हो जाएगा। आपको भी पता नहीं था कि आपकी अंतिम स्थिति कितनी दर्दनाक हो, होगी, कितनी दुखांत होगी। आप एक सूत्रकार के रूप में इस देश में काम करते रहे, लोगों पर अत्याचार करते रहे, लेकिन आपका अंत जो है वह अत्यंत दुखद रहा, दुखांत रहा। जिसके आदि में सुख था, मध्य में सीमा से बाहर सुख था, और उसका अंत ऐसे घोर दुख के साथ हुआ। घमंडी खिलाड़ी समझता है कि दूसरों को अपनी लीला दिखाता हूं, किंतु पर्दे के पीछे एक और लीला में ही लीला कर रहा है, उसकी खबर नहीं होती। और अगर इसको हम आध्यात्मिक रूप में लें तो एक, एक तीसरी ताकत और है जिसे हम परमात्मा के नाम से जानते हैं। लेकिन चूंकि ये व्यंग्य है तो यहाँ पर लेखक ने महारानी विक्टोरिया के रूप में तीसरी शक्ति का प्रयोग किया है। इस बार बंबई में उतर कर माई लाड, आपने जो इरादे ज़ाहिर किए थे, आपने जो इच्छा व्यक्त की थी, जरा देखिए तो उनमें से कौन कौन पूरे हुए। आपने बड़े संकल्प लिए थे। आपने कहा था कि यहाँ से जाते समय भारतवर्ष को ऐसा कर जाऊँगा कि मेरे बाद आने वाले बड़े लाटों को वर्षों तक कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। वे कितने ही वर्षों सुख की नींद में सोते रहें, आप इतना बड़ा काम कर जाएँगे। किंतु बात उल्टी हो गई। बात बिल्कुल विपरीत हुई, आपको स्वयं इस बार बेचैनी उठानी पड़ी। और इस देश में जैसी अशांति आप फैलाकर चले हैं, उसके मिटाने में आपके पद पर आने वालों को न जाने कब तक नींद और भूख का सामना करना पड़ेगा, उनकी नींद और भूख हराम करनी पड़ेगी। इस बार आपने अपना बिस्तरा गरम राख पर रखा है और भारतवासियों को गरम तवे पर पानी की बूंदों की भांति नचाया है। इतनी तकलीफ़ दी है, इतना अत्याचार किया है उन पर, आप स्वयं भी खुश न हो सके और यहाँ की प्रजा को सुखी न होने दिया। इसका लोगों के चित्त पर बहुत गलत असर पड़ा है और यही सबसे बड़ा दुख है आपके लिए भी और जनता के लिए भी। विचारिए, क्या शान आपकी इस देश में थी, कितनी इज़्ज़त थी और अब क्या हो गई, अपदस्थ हो गए आप। कितने ऊँचे होकर आप कितने नीचे गिरे। अलिफ लैला और अलादीन ने चिराग रगड़ कर और अब्दुल हसन ने बगदाद के खलीफा की गद्दी पर आँख खोलकर वह शान न देखी जो दिल्ली दरबार में आपने देखी है। आपको और आपकी लेडी की कुर्सी सोने की थी। आपके प्रभु महाराज के छोटे भाई और उनकी पत्नी की चांदी की, माने पूरा जितना सम्मान राजशाही होता है आपको सब कुछ मिला। आप दाहिने थे, वह बाएँ, आप प्रथम थे, वे द्वितीय दूसरे थे। इस देश के सब रईसों ने आपको सलाम पहले किया और बादशाह के भाई को पीछे। जुलूस में आपका हाथी सबसे आगे और सबसे ऊँचा होता था। हौदा, चमर, छत्र आज सब बढ़ चढ़ कर थे। कहने का भाव यह है कि ईश्वर और महाराज एडवर्ड के बाद इस देश में आप ही का एक दर्जा रहा है, आपका ही स्थान रहा है। किंतु अब देखते हैं कि जंगी लाट के मुकाबले में आपने पटखनी खाई और सिर के बल नीचे आ गए। आपके स्वदेश में वहीं ऊँचे माने गए, आपको साफ़ नीचा देखना पड़ा, पद त्याग की धमकी से भी ऊँचे न हो सके। आप बहुत धीर गंभीर प्रसिद्ध व्यक्ति थे।
उस सारी धीरता गंभीरता का आपने इस बार कौशल में बेकानूनी कानून पास करते और कन्वोकेशन भाषण देते समय दिवाला निकाल दिया। यह दिवाला तो इस देश में हुआ। उधर विलायत में आपको बार बार इस्तीफा देने की धमकी ने प्रकाश कर दिया, आपकी जड़ हिल गई है। अंत में वहाँ भी आपको दिवालिया होना पड़ा। धीरता, गंभीरता के साथ दृढ़ता को भी तिलांजल देनी पड़ी। इस देश के हाकिम आपकी ताल पर नाचते थे। राजा महाराजा डोरी हिलाने के समय हाथ बांधे हाजिर रहते थे। आपके एक इशारे में प्रलय होती थी। कितने ही राजों को मिट्टी के खिलौने की भांति आपने तोड़ फोड़ डाला। कितने ही मट्टी काठ के खिलौने आपकी कृपा के जादू से बड़े बड़े पदाधिकारी बन गए। आपके इस इशारे में इस देश की शिक्षा पायमाल हो गई, स्वाधीनता उड़ गई, बंग देश के सिर पर अरह रखा गया। आह, इतने बड़े माई लाड का यह दर्जा हुआ कि फौजी अफसर उनके इच्छित पद पर नियत न हो सका और उसी गुस्से के मारे इस्तीफा दाखिल करना पड़ा। वह भी मंजूर हो गया। उनका एक आदमी नौकर न रखा। आपने जो नौकर रखे थे उसमें एक भी आदमी नहीं रह पाए, उल्टा उन्हीं को निकाल जाने का हुक्म मिल गया। माई लार्ड, आठ करोड़ प्रजा के गिड़गिड़ाकर विच्छेद न करने की प्रार्थना पर आपने जरा भी ध्यान नहीं दिया। बहुत बड़ा कटाक्ष बाल मुकुंद गुप्त यहाँ कर रहे हैं। इस समय आपकी शासन अवधि पूरी हो गई है, तथापि बंग विच्छेद किए बिना घर जाना आपको पसंद नहीं है। आखिर आपने उस, उसको बंग को विच्छेद कर ही दिया, टुकड़ों में बांट दिया। नादिर से भी बढ़कर आपकी जिद्द है। क्या समझते हैं कि आपकी जिद्द से प्रजा के जी में दुख नहीं होता? आप विचारिए तो, एक आदमी को आपके कहने पर पद न देने से आप नौकरी छोड़ जाते थे। इस देश की प्रजा को भी यदि कहीं जाने की जगह होती तो क्या वह नाराज होकर इस देश को छोड़ न जाता? यहाँ की प्रजा ने आपकी जिद का फल देख लिया। उसने देख लिया कि आपकी जिस जिद ने इस देश की प्रजा को पीड़ित किया, आपको भी उससे कम पीड़ा न हुई। यहाँ तक कि आप स्वयं उसका शिकार हुए। यहाँ की प्रजा वह प्रजा है जो अपने दुख और कष्टों की अपेक्षा परिणाम का अधिक ध्यान रखती है।
वह जानती है कि संसार में सब चीजों का अंत है, दुख का समय भी एक दिन निकल जाएगा। उसे मालूम है कि अगर सूरज डूबा है तो सवेरा जरूर आएगा। इसी से सब दुखों को झेलकर पराधीनता सहकर ही वो जीती है, जानती है एक न एक दिन हमारा देश स्वाधीन अवश्य होगा। माई लॉर्ड, इस कृतज्ञता की भूमि की महिमा आपने कुछ न समझी और न यहाँ की दीन प्रजा की श्रद्धा भक्ति अपने साथ ले जा सके, इसका बड़ा दुख है। इस देश के शिक्षकों को तो देखने की आपकी आँखों को ताव नहीं। वास्तव में इस देश के शिक्षितों को तो देखने की आपकी आँखों को ताव नहीं। अनपढ़ गूँगी प्रजा का नाम कभी-कभी आपके मुंह से निकल जाया करता है। एक बार अपनी विपत के कई सुल्तान ने नरवागढ़ नाम के एक स्थान में काटे। वहां चौकीदारी से लेकर उसे एक ऊंचे पद तक काम करना पड़ा था। जिस दिन घोड़े पर सवार होकर वह उस नगर से विदा हुआ, नगर द्वार से बाहर आकर उस नगर को जिस रीति से उसने अभिवादन किया, प्रणाम किया था, वह सुनिए। उसने आंखों में आंसू भरकर, प्यारे नरवगढ़ मेरा प्रणाम लो, आज मैं तुमसे जुदा होता हूं, तो मेरा अन्नदाता है। अपने विपद के दिन मैंने तुझ में काटे हैं, तेरे ऋण का बदला मैं गरीब सिपाही नहीं दे सकता। भाई नरवगढ़, यदि मैंने जानबूझकर एक दिन भी अपनी सेवा में चूक की हो, यहाँ की प्रजा की सुख चिंता न की हो, यहाँ की स्त्रियों को माता और बहन की दृष्टि से न देखा हो, तो मेरा प्रणाम न ले, नहीं तो प्रसन्न होकर एक बार मेरा प्रणाम ले और मुझे जाने की आज्ञा दे। माई लॉर्ड, जिस प्रजा में ऐसे राजकुमार का गीत गाया जाता है, उसके देश से क्या आप भी चलते समय कुभाषण करेंगे? क्या आप कह सकेंगे, अभागे भारत, मैंने तुझसे सब प्रकार के लाभ उठाया और तेरी बदौलत वह शान देखी जो इस जीवन में असंभव है। तूने मेरा कुछ नहीं बिगाड़ा, पर मैंने तेरे बिगाड़ने में कुछ भी कमी न की। संसार में सबसे पुराने देश अब तक मेरे हाथ में शक्ति थी, तेरी भलाई की इच्छा मेरे जी में न थी। शासन जरूर मेरे हाथ में था, पर भलाई की इच्छा मेरे मन में नहीं थी। अब कुछ शक्ति नहीं है जो तेरे लिए कुछ कर सकूं, पर आशीर्वाद करता हूं कि तू फिर उठे और अपने प्राचीन गौरव और यश को फिर से प्राप्त करे। मेरे बाद आने वाले तेरे गौरव को समझें। आप कह सकते थे, कर सकते थे। यह देश आपकी पिछली सब बातें भूल सकता है, पर इतनी उदारता माई लार्ड आप में कहाँ है।
माई लॉर्ड, जिस प्रकार आपका बहुत ऊँचे चढ़कर गिरना और यहाँ के निवासियों को दुखित कर रहा है, गिर पर पड़ा रहना उससे भी अधिक दुखित करता है। आपका पद छूट गया, तथापि आपका पीछा नहीं छूटा है। एक अदना कल क्लर्क जिसे नौकरी छोड़ने के लिए एक महीने की नोटिस मिल गया हो, नोटिस की अवधि को बड़ी घृणा से काटता है। आपको इस समय अपने पद पर रहना कहाँ तक पसंद है, यह आप ही जानते होंगे। आपकी दशा पर आपको कैसी घृणा आती है, इस बात को जान लेने का इन देशवासियों को अवसर नहीं मिला। पर पतन के पीछे इतनी उलझन में पड़ते उन्होंने किसी को नहीं देखा। माई लॉर्ड, एक बार अपने कामों की ओर ध्यान दीजिए। आप किस काम के लिए आए थे और क्या करके चले गए? आए थे यहाँ शासन करने, प्रजा का कल्याण करने, भारत का कल्याण करने, पर आपने किसका कल्याण किया? अंग्रेजों का। अरे शासक प्रजा के प्रति कुछ तो कर्तव्य होता है, यह बात आप निश्चित मानते होंगे। तो कृपा करके बतलाइए, क्या कर्तव्य आप इस देश की प्रजा के साथ किए और उसका आपने क्या पालन कराया? क्या आँख बंद करके मनमाने हुक्म चलाना और किसी की कुछ न सुनने का नाम ही शासन है? क्या प्रजा की बात पर कभी कान न देना और उसको दबाकर उसकी मर्जी के विरुद्ध जिद्द से सब काम किए चले जाना ही शासन कहलाता है? यह शासन नहीं है माई लॉर्ड। एक काम तो ऐसा बताइए जिसमें आपने जिद्द छोड़कर प्रजा की बात पर ध्यान दिया हो। कैसर और जार भी घेरने से, घोटने से प्रजा की बात को सुन लिया करते थे, पर आप एक मौका तो बताइए जिसमें किसी अनुरोध या प्रार्थना सुनने के लिए प्रजा के लोगों को आपने अपने निकट फटकने दिया हो और उनकी बात सुना हो। नादिर शाह ने जब दिल्ली में कत्लेआम किया तो आसिफ जाह के तलवार गले में डालकर प्रार्थना करने पर उसने कत्लेआम उसी दम रोक दिया। पर आप ही देखिए, आठ करोड़ प्रजा के गिड़गिड़ाने पर आपने क्या किया? बच्चों, आपने विदाई संभाषण व्यंग को देखा, इसमें कुछ प्रश्न बनते हैं।
जैसे शिव शंभु की दो गायों के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है? वास्तव में शिव शंभु की दो गायों के माध्यम से लेखक भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड कर्जन को यह बताना चाहता है कि भारत एक देश है जहाँ शत्रु के बिछुड़ने पर भी दुख का अनुभव होता है। ये मैं आपको उसमें बता भी चुका हूँ। शिव शंभु की एक गाय दूसरी गाय को अपने सींगों से टक्कर मारकर दुख पहुंचाती थी और भी कमजोर गाय उनसे बिछुड़ने पर दुख को अनुभव करती है। इसके बावजूद भी लेखक ये बताना चाहता है कि भारत देश जो है यह भावनाओं का देश है, करुणा का देश है। यहाँ पशु पक्षी भी बिछुड़ते समय आपसी बैर भाव को बुलाकर दुख का अनुभव करते हैं। इस प्रकार लॉर्ड कर्जन ने भारत में रहते हुए भारतवासियों को बहुत दुख पहुंचाया। उसने भारतवासियों को पतन की ओर धकेल दिया। फिर भी भारतवासियों के उसके जाने का गहरा दुख है और वे दुखी हो रहे हैं लॉर्ड कर्जन के विदाई के कारण। अब एक प्रश्न और बनता है, आठ करोड़ प्रजा के गिड़गिड़ाकर विच्छेद न करने की प्रार्थना पर आपने जरा भी ध्यान नहीं दिया। यहाँ किस ऐतिहासिक तथ्य की ओर संकेत किया गया है? यहाँ लेखक ने 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा किए बंगाल के विभाजन की ऐतिहासिक घटना की ओर संकेत किया है। लॉर्ड कर्जन भारत में दो बार वाइसराय बनकर आया। पहली बार 1899 से 1904 तक तथा दूसरी बार 1904 से 1905 तक भारत के का वाइसराय बना। इस पूरे समय में उसने अंग्रेजों का वर्चस्व स्थापित करने और भारत के संसाधनों का अंग्रेजों के हित में प्रयोग करने का कार्य किया। उसने भारतीय लोगों को पूरी तरह असहाय और लाचार बना दिया। भारत के लोग बंगाल का विभाजन नहीं चाहते थे, किंतु उसने अपनी मनमानी करते हुए अपनी जिद में आकर के बंगाल को दो टुकड़ों में उसने बांट दिया। यद्यप उस समय उसका भारत में वायसराय बने रहना आ, का जो कार्यकाल है वो समाप्त हो रहा था, लेकिन भारत से जाते जाते उसने बंगाल का विभाजन कर ही दिया। अब बच्चों, एक आखिर कर्जन को इस्तीफा क्यों देना पड़ा? लॉर्ड कर्जन दो बार वायसराय के रूप में भारत आया। अभी आपको मैं बता ही चुका हूं कि 1899 से 1904 तक और 1904 से 1905 तक। वह अतीव निरंकुश आतताई प्रकृति का था तथा विविध प्रकार से अपने साथ गोरी सरकार के स्वार्थ सिद्धि के तिकड़म में लगा रहता था। भारत की जनता के लिए वह अत्यंत अरुचिकर था ही। अपने अति मनमानेपन से कभी-कभी गोरी सरकार को भी रुष्ट कर देता था। ऐसा ही एक अवसर तब आया जब उसने अपनी मनमर्जी के वशीभूत होकर काउंसिल में अपनी मनपसंद का अंग्रेजी फौजी अफसर रखने का प्रयास किया, किंतु अंग्रेजी साम्राज्य ने हरी झंडी नहीं दी और स्वीकृत न मिलने के कारण दबाव बनाने के लिए अपने पद से इस्तीफा दे दी। लॉर्ड कर्जन को पूरा विश्वास था कि उसके इस्तीफे की धमकी के सम्मुख गोरी सरकार उसकी बात मान लेगी, परंतु उसकी सोच के बिल्कुल उल्टा, सोच के विपरीत उसका इस्तीफा स्वीकार कर लिया गया और उसे विवश होकर इंग्लैंड वापस जाना पड़ा। अब एक सवाल और बनता है, एक वाक्य है कि विचारिए तो क्या शान आपकी इस देश में थी और अब क्या हो गई। कितने ऊंचे उठकर, कितनी ऊंचाइयों पर पहुंचकर आप कितने नीचे गिरे, इसका भाव क्या है? भारत का वाइसराय न केवल भारत अपितु गोरी सरकार के लिए भी बहुत अहमियत रखता था। इस पद पर आसीन व्यक्ति अतीव सम्मान की नज़र से देखा जाता था, परंतु लॉर्ड कर्जन ने इस पद का इस कदर दुरुपयोग किया, भारत एवं भारतीयों का अपने तथा अपने देश के स्वार्थ के लिए वह यहाँ की जनता का शोषण किया, भारतीयों की भावनाओं को आहत किया, ठेस पहुंचाई, जिसके कारण भारतीयों की नज़र से तो गिरा ही गिरा, अपने मनमानेपन के कारण कभी-कभी अपने पद एवं बदले के अनुरूप कार्य न होने के कारण गोरी सर, सरकार तक की आंख की किरकिरी हो गया और उसे अपना बोरिया बख्शी बांध करके इंग्लैंड लौटना पड़ा। एक प्रश्न और बनता है कि आपके और यहाँ के निवासियों के बीच में कोई तीसरी शक्ति भी है, यहाँ ऐसा लेखक ने क्यों कहा है? वास्तव में यहाँ तीसरी शक्ति से अभिप्राय गोरी सरकार से है और जिसकी मुखिया रानी विक्टोरिया थी। भारत ब्रिटिश साम्राज्य का एक भाग था। भारत ब्रिटिश साम्राज्य का एक भाग था। वस्तुतः गोरी सरकार की नीतियों, आदेशों के सुव्यवस्थित पालन की देखरेख के लिए उनके प्रतिनिधि के रूप में यहाँ वाइसराय होता था। लॉर्ड कर्जन के लिए भारतीयों के स्वार्थ एवं भावनाएँ भले ही महत्व न रखती हों, परंतु अपने मनमानेपन के कारण गोरी सरकार की अनदेखी उसे भारी पड़ गई, जिसके कारण अपमान का घूंट पीकर उसे अपने पद से इस्तीफा देकर इंग्लैंड वापस जाना पड़ गया। बच्चों, अभी चर्चा के दौरान मैंने नादिर शाह का नाम लिया था। ये नादिर शाह कौन था, इसमें किस संदर्भ में उसका जिक्र आया है, उल्लेख हुआ है। ये नादिर शाह का जन्म 1688 में हुआ था। वह सन 1736 से 1747 तक ईरान का शासक था। वह एक निर्दयी शासक था। उसके तानाशाही स्वभाव के कारण ही उसे नेपोलियन ऑफ पर्शिया के नाम से भी जाना जाता है। नादिर शाह ने ही अहमद शाह अब्दाली को पानीपत के तीसरे युद्ध में आक्रमण के लिए भेजा था। नादिर शाह की मृत्यु सत्रह में हुई। नादिर शाह अपनी क्रूरता के लिए प्रसिद्ध था। एक बार उसने दिल्ली में कत्लेआम मचाया और स्त्री, पुरुष, बूढ़े, बच्चों को मौत के घाट उतार दिया। तो पाठ में लॉर्ड कर्जन को नादिर शाह से भी अधिक क्रूर और जिद्दी बताया गया है। नादिर शाह ने तो एक बार अपनी जिद छोड़ दी थी, लेकिन लॉर्ड कर्जन ने भारतवासियों के बार बार गिड़गिड़ाकर प्रार्थना करने पर भी बंगाल का विभाजन करने की जिद नहीं छोड़ी। अंततः सन 1905 में उसकी जिद के परिणाम स्वरूप बंगाल का विभाजन हुआ। राजकुमार सुल्तान ने नरवगढ़ से किन शब्दों में विदा ली? लेखक ने राजकुमार सुल्तान के बारे में बताया है कि उसने विपत्ति के दिनों में नरवगढ़ नामक स्थान पर शरण ली। वहां उसने चौकीदारी से लेकर ऊंचे पद तक काम किया और वह जब वहां से विदा हुआ तो उसकी आंखों में नरवगढ़ के प्रति कृतज्ञता का भाव था। उसने नरवरगढ़ को संबोधित करते हुए बड़े विनम्र भाव से कहा, प्यारे नवरगढ़, मेरा प्रणाम स्वीकार कर ले। आज मैं तुझसे जुदा होता हूं, तू मेरा अन्नदाता है। अपने विपद के दिन मैंने तुझ में काटे हैं। तेरे ऋण का बदला मैं गरीब सिपाही नहीं दे सकता। भाई नरवरगढ़, यदि मैंने जानबूझकर एक दिन भी अपनी सेवा में चूक की हो, यहाँ के प्रजा की शुभ चिंता नहीं की हो, यहाँ की स्त्रियों को माता और बहन की दृष्टि से नहीं देखा हो, तो मेरा प्रणाम न ले।
नहीं मैं तो प्रसन्न होकर एक बार मेरा प्रणाम स्वीकार कर ले और मुझे जाने की आज्ञा दे। इस प्रकार उसने अपने आंखों में आंसू भरकर नवरगढ़ से विदा ली थी। वास्तव में बच्चों, विदाई संभाषण व्यंग्य को आपने देखा, समझा। व्यंग्य क्या है, व्यंग्य के कितने तत्व होते हैं, कौन-कौन व्यंग्यकार हुए और बाल मुकुंद गुप्त जी का यह व्यंग्य किस तरह का है, इस सब पर आपने बहुत बारीकी से अध्ययन किया। वास्तव में जब हम इसके केंद्रीय भाव की ओर जाते हैं, निष्कर्ष की ओर जाते हैं, तो इस पाठ में लेखक ने भारतीयों की तत्कालीन बेबसी, दुख एवं लाचारी के साथ सरकारी तंत्र की निरंकुशता के प्रबल पक्षधर लॉर्ड कर्जन की व्यवस्था को व्यंग्यात्मक ढंग से जोड़कर दर्शाने की कोशिश की है। साथ ही इस इस विषय पर भी ध्यान आकर्षित करने का प्रयास किया है कि शासन की निरंकुशता और आतताई रूप हर किसी के लिए कष्टकर होता है, चाहे वह सामान्य जनता हो या लॉर्ड कर्जन जैसा वायसराय। यह पाठ प्रेस पर पाबंदी के दौर में भी विनोद प्रियता, चुलबुलापन, संजीदगी, नवीन भाषा प्रयोग और रवानगी के साथ एक साहसिक गद्य का नमूना भी है।